हलो फ्रेंड्स यहां पर मेरे पास t7 Android का रिष्टीरियो और इस बीडियो में बताऊंगा आपको क्या कक्या पासवर्ड होती है और कहां कहां पर इसकी पासवर्ड होती है इससे पहले भी मैंने इस पर एक video बनाया हुआ है बट उसमें कुछ पास्वर्ट रह गया था, छूट गया था तो मैं उस पास्वर्ट को भी cover करूँगा और साथ इसाथ जो पास्वर्ट मैंने बताय था उसको भी cover करूँगा और इसके अलावा TS7 की कोई और पासवर्ड नहीं होती है टोटल पासवर्ड को मैं इसी वीडियो में कवर करूँगा तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले बता दू आपको फैक्टरी सेटिंग की पासवर्ड क्या होती है और इसकी ओप्शन कहां पर है तो फैक्टरी सेटिंग के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा देन लेफ्ट हैं साइड में लास्ट सेकेंड ओप्शन फैक्टरी की है और इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद प्लीज इंटर यूर पासवर्ड इस पर क्लिक करना है फेक्टरी सेटिंग की दो पासवर्ड होती है फर्स्ट वन इस फोर टाइम्स एट एंड वन टो ट्री फोर फाइब सिक्स जब आप फोर टाइम्स एट को टाइप करोगे और कन्फर्म करोगे तो यहाँ पर आपको टोटल नाइन ओप्शन देखने को मिलेगा फेक्टरी सेटिंग के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कैन्वस की सेटिंग के लिए मोडल चूज डिसेबल रिवर्स वीडियो रिवर्स मीरर डिसेबल डोर डिसेबल रडार रिवर्स ट्राजेक्टरी रिवर्स लाइन रूलर डोर इन्फो लोगो सेटिंग अब मैं बैक करके फेक्टरी सेटिंग के अंदर मैं पासवर्ट टाइप करके दिखा दे रहा हूँ 123456 123456 देन कंफर्म कंफर्म करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो जब मैंने डवलेट डवलेट टाइप किया था तो उससे बहुत ही ज्यादा ओप्सन यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो ओप्सन वहाँ पर थी डवलेट डवलेट में वो ओप्सन तो यहाँ पर है और उसके अलावा बहुत सारी ओप्सन यहाँ पर एड़ाउन हो चुकी है उससे बहुत सारा एक्स्ट्रा ओप्सन यहाँ पर देखने को मिल रहा है इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना होगा देन कार सेटिंग इस पर क्लिक करना है इसलिए इसकी भी दो पासवर्ड होती है 4x8 and 123456 अब मैं यहाँ पर 4x8 सबसे पहले ट्राय करके आपको दिखा दे रहा हूँ इसके अंदर क्या-क्या ओप्शन ओपेन हो रहा है यहाँ पर मैं टाइप कर रहा हूँ नेक्ष्टा सेटिंग की पासवर्ड 123456 टाइप करके आपको दिखा दे रहा हूँ 123456 देन ओके तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो सेम जो फैक्टी सेटिंग के अंदर मैंने 123456 पासवर्ड टाइप किया था और जो भी ओप्शन ओपेन हुआ था सेम ओप्शन यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है अब नेक्ष्ट पासवर्ड है रिसेट फैक्ट्री के तो रिसेट फैक्ट्री के लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना होगा then more पर click करना है then car setting then last second option reset factory then यहाँ पर password टाइप करना है 7890 then okay okay करने के बाद आपका player factory data reset हो जाएगी but मैं यहाँ पर factory data reset नहीं कर रहा हूँ इसलिए मैं cancel बटन को दबा दे रहा हूँ then अब जो next password है developer options की इसके लिए आपको setting पर click करना है then more then last option system पर click करना है then developer options और यहाँ पर password आपको type करना है seven eight nine zero then आपके जो clock में आप जिस time stereo को use कर रहे हो और stereo में जो भी time हो रहा होगा time का फर्ष्ट का two digit आपको type करना होता है मैं जिसे यहां पर ten o clock हो अुरा है तो आपको one end 0 type करना है जिसे आप आपके clock में कोई दूसरा टाइम हो रहा है सपोज तीन बज रहा है तो आपको 03 टाइप करना है तो हमारे यहां पर यह 10 o'clock हो रहा है तो मैं यहां पर one and zero टाइप करके okay कर दे रहा हूं यहां पर आप देख सकते हो developer options यहां पर open हो चुकी है और यहीं पर एक और password आपको देखने को मिलेगा यूसबी debugging का सबसे टॉप option जैसा कि यहां पर आप देख सकते हो यह भी disable है इनेबल करने के लिए यहां पर password type करना होगा जोन जेओ एचन एड़ रेट टी डवलू डैस डैक्स टॉप डी एसके टी ओपी देन ओके ओके करने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं इनेबल हो चुकी है अब जो नेक्स पासवर्ड है बैक लाइट करेंट रेगुलेशन की इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग पर जाना हुआ सेटिंग देन मोर देन कार सेटिंग देन लास्ट ओप्शन एक्स्टा सेटिंग देन यहां पर पासवर्ड टाइप करना है बैक लाइट करेंट रेगुलेशन की ओप्शन है इस पर क्लिक करना है देन यहां पर आपको पासवर्ड टाइप करना है देन यहां पर आपको पा और यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर ओपेन हो चुकी है और इस ओप्शन से आप डिस्प्ले के अंदर जो बैक लाइट होती है अब एक और पासवर्ड है लाश्ट अब जो लाश्ट पासवर्ड है अलाओ टो इंस्टॉल एपिके इसके लिए आपको सबसे पहले फाइल मेनेजर में जाना होगा क्यों देन फाइल मेनेजर में जाने के बाद आपको लेप्ट हैंस्टाइड नीचे सटिंग पर क्लिक करना है देन जेडनल सेटिंग देन आलाओं टू इंस्टॉल एपिके इस पर क्लिक करना है यदि यह इनेबल है ऑन है इसको औफ करना हो यकोahah से On करना है तो आप इस पर Click करोगे तो six digit का यहाँ पर password टाइब करना होगा इंटर करना होगा तो इसकी पासवर्ड 789 0 अन 11 ऐब सेवन 689 012 टाइब करोगे तो आपका यह password Work करेगा यहाँ पर यह पर okay करके दिखा दे रहाând यह भी on था और यह अभी off हो चुकी है तो यहां पर मैंने ts7 की सारी password को मैंने इस वीडियो में cover किया यदि आपके पास ts7 के अलावा कोई other player है तो उसकी password की link नीचे आपको description में मिल जाएगा thank you